Hello friends, sona's creativity channel में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा सा woolen rumal design, thalpos design, ठीक है, और crochet round placement है। ये बहुत ही प्यारा सा है, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और table top है, मतलब आप इसको फ्लावर पॉट भी रख करके डेकोरेट कर सकते हैं। मिनी है, छोटा सा आप इसको बड़ा भी बना सकते हैं, छोटा भी बना सकते हैं, जैसा आपका मन हो वैसा आप इसको बना करके कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं किस तरीके से बनाएंगे, बहुत ही ईजी वे में, बहुत ही सिंपल वे में, ठीक है। तो फ्रेंड्स बने रहिए वीडियो के एंड तक और देखिए किस कलर से, देखिए Crosia हमारा वही है एट नंबर का, जो कि हम हमेशा यूज़ करते हैं वही है। और ये देख सकते हैं रेड कलर का और वाइट कलर के वूल से हम तैयार करेंगे बहुत ही इजी वे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम एक नॉट लगाएंगे, ठीक है। देखिए जिस तरीके से आप लगाते हो लगा लीजिएगा। ये देखिए एक नॉट लगाएंगे, सेवन चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चेन बनाएंगे। फर्स्ट वाले में डाल करके स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइंट करेंगे। देखिए इस तरीके से तीन चेन ले लेंगे, ठीक है। तीन चेन बना लिया ना। अब यहाँ पे हम थ्री टाइम्स, एक दो और ये तीन, थ्री टाइम्स देखिए हम ले लेंगे, ठीक है। वूल को यहाँ पे पफ बना लेंगे छोटा सा इस तरीके से। दो चेन लेंगे, एक और पफ बना लेंगे। देखिए एक दो तीन, यानी कि तीन राउंड लेना है वूल को हमें। इस तरीके से पफ बना लेना है और फिर दो चेन बीच में लेना है इस तरीके से। देखिए एक दो तीन, तीन राउंड लेना है इस तरीके से करते हुए देखिए पफ बना लेना है। तो तीन बना लिया हमने ना, इस तरीके से हमें बारह बना लेना है फ्रेंड्स। तो बना करके आपको फिर दिखाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने ये देखिए बारह बना लिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह बना लिए हैं। और यहाँ पे इस तरह यहाँ से हम एक लेंगे इस तरीके से, इसमें डाल के इसके इस तरीके से बना लेंगे, ठीक है। देख सकते हैं आप लोग। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पे एक दो, दो चेन लेंगे और फिर यहाँ हम बना लेंगे तीन, ठीक है। ये देखिए तीन बना लिया। फिर यहाँ पे एक चेन लेंगे, फिर इसी में डाल करके एक दो तीन, ठीक है, तीन बार पफ बना लेंगे। दो पफ एक में बनाएंगे, फिर नेक्स्ट दो पफ, मतलब एक बारह का हम चौबीस बना लेंगे, डबल कर देंगे, ठीक है। एक में एक राउंड में हम डबल बना लेंगे। देखिए एक चेन बीच में रखिएगा, फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन बना लेंगे पफ इस तरीके से। फिर एक चेन लेंगे इस तरीके से, पूरी राउंड को हमको कवर करना है फ्रेंड्स, ठीक है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इतना बना लिया है। ट्वेल्व का ट्वेंटी फोर हो जाएगा, डबल हो जाएगा। देखिए इस तरीके से, ठीक है। एक में डबल बना लेना है, एक चेन लेना है बीच में। ये देखिए इस तरीके से एक चेन लेंगे, फिर इसमें एक और बना लेंगे। थ्री राउंड करना है धागे का और फिर एक चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट वाले में डाल करके इसी तरीके से इस रो को हमें कंप्लीट करना है फ्रेंड्स। बहुत ही इजी है, पफ बनाते हुए जाना है, पफ से ही डिज़ाइन पूरी कंप्लीट करनी है, ठीक है। तो देखिए इतना हमने इसको कर लिया है कंप्लीट। अब आप देख सकते हैं, ये देखिए एक दो तीन, ठीक है। ये देखिए फिर यहाँ पे एक दो तीन, फिर एक ले लिया, एक दो तीन, फिर बंद कर देंगे, फिर एक दो तीन, ठीक है। देखिए फिर एक लिया, फिर नेक्स्ट इसमें एक दो तीन बन गया, एक चेन लिया, फिर एक दो तीन, ये देखिए इस तरीके से बना लिया ना, ये देखिए। अब फिर जैसे हमने ये स्किप करके यहाँ से इसमें से डाल करके ऐसे निकाल लेंगे, देखिए, ठीक है ना, बन गया। लाइट बंद कर देते हैं, अब दिख रहा होगा क्लीन आपको, देखिए, ठीक है ना, वाइट है। अब यहाँ पे ले लेंगे एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और देखिए यहाँ पे पफ बनाना है फाइव टाइम्स। जब हम थ्री टाइम बना रहे थे दोनों में ना, अब फाइव टाइम्स बनाना है फ्रेंड्स। तो फाइव राउंड हम ले लेंगे इस तरीके से। देखिए दो चेन लेंगे, नेक्स्ट डाल करके एक दो तीन चार पाँच, पाँच बना लिया, फिर दो चेन, फिर एक दो तीन चार पाँच, फिर दो चेन लिया। तो सर फ्रेंड्स इस तरीके से मैं छः बना लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ तक बनेगा, बना करके आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स इतना हमने बना करके एक दो तीन चार पाँच छः बना लिया है। टर्न हो जाएंगे, यहाँ पे स्लिप स्टिच लगा करके धागे को खींच करके पफ यहाँ बना लेंगे, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच, दो चेन, फिर इसमें डाल करके पाँच, एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। फिर दो चेन। तो फ्रेंड्स इस तरीके से इसको घटाना है, ठीक है। घटाते हुए जाएंगे, छः का पाँच बन जाएगा, पाँच का चार बनेगा, चार का तीन, तीन का दो और लास्ट में एक बन जाएगा। डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगी। फिर इसकी आउटलाइनिंग करना बताते हैं, रेड कलर से करनी है आउटलाइनिंग इसकी, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से ऐसे, ठीक है। ये देखिए फिर दो चेन लेंगे और ये देखिए इस लास्ट में देखिए यहाँ पे बना लेंगे, देखिए इस तरीके से। ये देखिए फिर एक चेन लेके इधर टर्न हो जाएंगे, फिर इसमें बनाएंगे, ठीक है। तो एक एक स्किप करते जाना है। तो आपको दिखा दें हम, ये देखिए ये है ना, तो इस तरह देखिए इस तरीके का हमें बना लेना है। इस तरीके से छः का पाँच, पाँच का चार, तीन दो एक करते हुए देखिए इसे कंप्लीट करना है, ठीक है। इतना हमने कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हैं आप लोग। फिर अब इधर टर्न होके इसमें ऐसे डाल करके यहाँ पे बना लेते हैं, ठीक है। धागे को खींच के लास्ट में एक और पफ बनाएंगे, पांच राउंड करना है इसका। तो देखिए ये भी कंप्लीट हो गया। अब इसकी आउटलाइनिंग आपको हम बता दें किस तरीके से करेंगे। ये देखिए धागे को यहाँ पे कट कर देंगे फ्रेंड्स, ठीक है। ये देखिए धागे को यहाँ पे कट कर देंगे। देखिए इस तरीके से ये भी बन करके कंप्लीट हो गया है, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। जैसा ये है वैसे ये भी बन के कंप्लीट हो गया है। अब इसकी आउटलाइनिंग करनी है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इसकी आउटलाइनिंग करनी है इस तरीके से, ठीक है। देख सकते हैं आप लोग ऐसी इसकी आउटलाइनिंग करनी है। तो देखिए इस तरीके से हमने इतना बना करके कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो आपको भी हम दिखाते हैं। ये देखिए इतने हमने बना करके, तो इतने की हमें अभी आउटलाइनिंग करनी है, ये देखिए, ठीक है। तो आपको हम एक का भी आउटलाइनिंग करके दिखा देते हैं, ठीक है। तो सारा आउटलाइनिंग हमें वैसे ही करना है जैसे कि हम फर्स्ट वाले का करेंगे। तो देख लीजिए इसको किस तरीके से बनाएंगे। साइड करते हैं इसे हम, ठीक है, इसको साइड रखते हैं और देखते हैं। सबसे पहले धागे को हम गांठ लगा लेंगे, ठीक है। जिस तरीके से आप लगाते हो लगा लीजिएगा फ्रेंड्स। ये देखिए हमने एक नॉट लगा लिया है और इसको टाइट कर देंगे, ठीक है। अब देखिए क्या करें फ्रेंड्स, इसकी आउटलाइनिंग करने के लिए सबसे पहले हम एक नॉट लगाएंगे, ठीक है। एक गांठ लगाएंगे, जैसे लगाते हो लगा लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से, और Crosia को इसमें डालेंगे, देखिए बीचों बीच में यहाँ पे डालेंगे और धागे को इस इधर से और इसको ऐसे देखिए खींच लेना है, ठीक है। और फिर इसमें बगल वाले में डाल के धागे को इसमें से ऐसे निकाल देंगे। तो इस तरीके से देखिए बहुत इजी है। ये देखिए इस तरीके से चेन बनाते जाना है। इधर से धागे को निकालेंगे और इसमें से निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से निकाल करके ऐसे निकालेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम पूरी ये रो कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरीके से, ये देखिए चेन बनाते हुए इस तरीके से, देखिए ऐसे इस पूरी रो को ऐसे ही कंप्लीट करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ भी इसमें से निकाल करके देखिए कहीं भी इसमें से निकालेंगे ऐसे और यूं, फिर नेक्स्ट वाले में डाल करके ऐसे देखिएगा ये जो हमारा थ्रेड है ये भी आ रहा है इसमें से, और फिर इसमें से निकाल करके एक ऐसे लगा लेंगे और फिर इसमें ऐसे और इसको ऐसे, ठीक है। अब देखिए इस वाले धागे को हम यहाँ से अंदर साइड में निकाल लें, बाहर निकाल लेंगे इस साइड में, देखिए, ठीक है। अभी देखिए आप इसको हमने इधर से निकाल लिया ना ऐसे। अब इस धागे को हम देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा खींच लेंगे एक साइड से, जिधर से ढीला हो उधर से थोड़ा सा खींच करके इस जगह लाएंगे, इस जगह। आप चाहें तो कट भी कर सकते हैं, अलग से दूसरा यहाँ लगा सकते हैं, लेकिन हम कट नहीं कर रहे हैं। यहीं से इसको हम देखिए, यहीं से हम इसको यहाँ से देखिए इस जगह से हम यहाँ से ले लेते हैं, ठीक है। इस जगह से देखिएगा, इस जगह से ऐसे धागे को इस तरीके से खींच लेंगे, थोड़ा सा ढीला रखेंगे इस तरीके से, ठीक है। और इसमें से इस धागे को निकालेंगे ऐसे, देखिए, ठीक है ना। से फिर हम यहाँ पे देखिए इस जगह में यहाँ पे हम ला करके धागे को यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन बना लेंगे, ठीक है। देखिएगा आपको दिखा दें हम ये इस तरीके से, थोड़ा सा इसको टाइट और कर लेते हैं, बहुत काफ़ी ढीला हो जा रहा है ना, ये देखिए, ठीक है। यहाँ से थोड़ा हमने टाइट कर लिया है और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन लेंगे।
इस देखिए पांच चेन बना लिया हमने, ठीक है। फिर स्लिप not से यहाँ पे इसको ज्वाइन करेंगे इस तरीके से, देखा आपने। फिर एक दो तीन चार पाँच चेन फिर बनाएंगे, फिर स्लिप स्टिच लगा देंगे यहाँ पे। फिर एक दो तीन चार पाँच चेन बनाएंगे, फिर स्लिप स्टिच लगा देंगे। तो इसी तरीके से इस रो को कंप्लीट करना है, एक दो तीन चार पाँच, फिर पाँच चेन, फिर यहाँ पे स्लिप स्टिच लगा देंगे, ठीक है। फिर एक दो तीन चार पाँच, अब इसके हाफ में जो यहाँ पे था ना, यहाँ पे इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे। देखिएगा आप यहाँ पे देखिए जो कॉर्नर पे यहाँ है गांठ लगाया था, यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। फिर एक दो तीन चार पाँच, फिर पाँच चेन लेंगे और इस धागे को यहीं पकड़ के इस जगह पे स्लिप स्टिच लगा देंगे। देखिए फिर एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। फिर यहाँ पे इसी तरीके से करते हुए हम यहाँ तक कंप्लीट करके आपको फिर दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे यहाँ तक हमने इसको कंप्लीट कर लिया ना। अब यहाँ देखिए दो चेन लेंगे, ठीक है, दो चेन लेंगे और यहाँ फर्स्ट वाले में स्लिप not लगा देंगे, ठीक है। फिर दो चेन लेंगे, फिर हर एक में जैसे जितना हम पफ बनाया था ट्वेंटी फोर, उस सब में हम इस तरीके से स्लिप not से ज्वाइन करेंगे। देखिए एक दो, फिर नेक्स्ट यहाँ पे स्लिप not लगा देंगे, फिर दो चेन लेंगे और स्लिप not लगा देंगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट यहाँ पे स्लिप not. तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, ठीक है। फिर एक दो चेन लेंगे और फिर नेक्स्ट वाले में लगा देंगे। तो इस तरीके से करते हुए इस पूरी रो को कंप्लीट करना है, ठीक है। तो इसको कंप्लीट करके फिर हम दिखाते हैं आपको। देखिए यहाँ पे, फिर यहाँ पे दो चेन लेंगे, फिर स्लिप not लगाएंगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर यहाँ स्लिप not लगाएंगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर यहाँ स्लिप not लगाएंगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर यहाँ स्लिप not. तो यही प्रोसेस करते हुए हम यहाँ तक बना करके आपको फिर दिखाते हैं, ठीक है।
हमने इसको कंप्लीट कर लिया फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग कितना प्यारा बन गया है ये, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अब इस वाले में ना यहाँ पे देखिए धागे को इसमें डाल करके यहाँ पे स्लिप स्टिच लगा करके धागे को कट कर देंगे, ठीक है। देखिए इस तरीके से। और इस धागे को हम इधर पीछे साइड में ला करके यहाँ पे इधर पीछे कर देंगे, जिससे कि दिखे नहीं, और कैंची से कट कर देंगे। देखिए तो कितना प्यारा लुक दे रहा है ये, देखिए इस तरीके से बन इसको डेकोरेट कर लिया है, ठीक है, पूरा ये कंप्लीट कर लिया हमने। अब इसको आपको हम इसको भी कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं, इसको कैसे ज्वाइंट करना भी आपको हम बताते हैं।